ओम शांति। आज 16 जनवरी 2023 है। बाबा कहते हैं, बच्चे महादानी बनो। महादानी उसको कहा जाता है जो मनसा वाचा कर्मणा द्वारा सर्व आत्माओं को दान देने वाले होते हैं। लेकिन मनसा महादानी का अर्थ क्या है, इसके बारे में हम आज के Slogan से जानेंगे। मनसा महादानी बनना है तो रूहानी स्थिति में सदा स्थित रहो। मनसा महादानी बनना अर्थात मनसा द्वारा सर्व शक्तियों का महादान करना। जो आत्मा अपने मनसा द्वारा सर्व शक्तियों का दान करते हैं, वे अपने संकल्पों से सिद्धि स्वरूप को प्राप्त कर लेते हैं। अर्थात अपने संकल्पों को जिस स्थान पर टिकाना चाहे, जिस तरह टिकाना चाहे, जिस स्थिति में टिकाना चाहे, वे अपने संकल्पों को उसी तरह स्थित कर सकते हैं, टिका सकते हैं। वे सिद्धि स्वरूप आत्मा होते हैं। इसीलिए वे जिस तरह से अपने संकल्पों को चलाते हैं, उसी तरह से अपनी वाणी और अपने कर्म भी चला सकते हैं। मनसा महादानी जो आत्मा होते हैं, वे अपने संकल्पों की कैसे रचना करनी है, कौन से संकल्पों की रचना करनी है, कौन से संकल्पों की पालना करनी है और कौन से संकल्पों का विनाश करना है, ये तीनों ही शक्तियों से संपन्न आत्मा होते हैं। और साथ-साथ मनसा महादानी आत्मा जो होते हैं, वे उनके संकल्प शीतल होने के कारण से व्यवहार और संस्कार भी शीतल होते हैं। वे मास्टर सर्वशक्तिवान होते हैं। और मनसा महादानी बनने का प्रत्यक्ष फल भी उन्हें प्राप्त होता है। प्रत्यक्ष फल अर्थात क्या? प्रत्यक्ष फल अर्थात जिस तरह से कोई शारीरिक रूप से बीमार होते हैं, दर्द अनुभव हो रहा होता है, तो डॉक्टर उसे इंजेक्शन लगा करके बेहोश कर देते हैं और थोड़ी देर के लिए अपने दर्द से दूर कर देते हैं। उसी तरह मनसा महादानी आत्मा जो होते हैं, अपनी मनसा शक्ति से, दृष्टि से और वृत्ति से मन के चंचल वाली आत्माओं को थोड़ी देर के लिए अचल स्थिति का अनुभव करा सकते हैं, टेम्पररी, क्योंकि वो अपने स्वयं के पुरुषार्थ से अचल नहीं हो सकते। इसीलिए मनसा महादानी जो आत्मा है, उनकी शक्तिशाली वृत्ति द्वारा उनके संकल्पों को थोड़ी देर के लिए अचल बना सकते हैं।
यही प्रत्यक्ष फल है। ऐसे शक्तिशाली महादानी बनने के लिए बाबा ने कहा रूहानी स्थिति में स्थित रहो। रूहानी स्थिति अर्थात आत्मिक स्थिति। मैं आत्मा कौन हूँ, आत्मा की विशेषता, आत्मा की जो गुण और शक्तियाँ है उस पर स्थित रहना, और वो भी सदा काल के अभ्यास निरंतर रूप से स्थित होंगे तभी हम अपने मनसा द्वारा सर्व आत्माओं को सर्व शक्तियों का दान दे पाएंगे, सिद्धि स्वरूप हो पाएंगे। तो सारा दिन रूहानी स्थिति पर स्थित रहने का अभ्यास करें। ओम शांति।